अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे til gud k laddu, वो भी मिनटों में, और ये इतने सॉफ्ट बनेंगे कि बिल्कुल मुंह में घुल जाएंगे। इसे बच्चे या बूढ़े भी आराम से खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं til gud k laddu। यहाँ पे मैंने 100 ग्राम तिल लिया है सफ़ेद वाली, और ये एक कप के करीब है। और ये 3/4 कप हमने लिया है गुड़, और लेकिन दोनों का वेट सेम है, ये भी 100 ग्राम के करीब है। अगर हम पाउडर गुड़ ले रहे हैं तो एक कप लेंगे। गैस पे हम कढ़ाई चढ़ा देंगे और अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। तिल को हम लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चम्मच से चलाते हुए तिल को हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। तिल बहुत जल्दी जलने लगता है, तो ध्यान रहे कि तिल जलने ना पाए, और अगर जल गया तो इसका टेस्ट कड़वा सा हो जाएगा। इसे हम 4-5 मिनट के लिए भूनेंगे। और अब देख सकते हैं इसका कलर हल्का सा चेंज होने लगा है और हल्का सा कलर ब्राउन हो चुका है इसका, हल्का सा पहले से कलर चेंज हो चुका है। अब इसको हम उसी बोल में निकाल लेंगे और थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। ये हल्का सा ठंडा हो चुका है, कंप्लीट ठंडा नहीं करना है हमें। अब हम ग्राइंडिंग जार लेंगे, इसमें हम गुड़ और तिल को डालेंगे। तिल थोड़ा सा, अ, गर्म ही रहने दें, कंप्लीट ठंडा नहीं करना है। हल्का सा जब गर्म रहे तभी हम पीसेंगे इसको। और तिल और गुड़ को हमने इस तरह से थोड़ी थोड़ी देर पे चला करके पल्स मोड पे हमने इस तरह से पीस लिया है, बिल्कुल बारीक नहीं पीसा है। अब इसे हम उसी बोल में निकाल लेंगे। अब इसे हम एक बार हाथ से मिक्स कर लेंगे ताकि तिल और गुड़ बराबर से मिक्स हो जाए। अब इस मिक्सचर को हम थोड़ा सा लेंगे और हाथ में इस तरह से मुट्ठी बना करके हम लड्डू बना लेंगे। इसमें हमने कुछ भी घी नहीं डाला है और आप देख सकते हैं काफ़ी चिकना सा भी लग रहा होगा आपको, क्योंकि तिल में अपना ही एक थोड़ा सा ऑयल होता है, तो उसकी वजह से ये चिकनाहट आ चुकी है और इसमें हमें कोई भी घी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है।
आप इसे बना करके कई महीने के लिए रख सकते हैं। और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक लिए अल्लाह हाफिज़।